परिवार का महत्व। बाप मरा तो परिवार खत्म, माँ मरी तो सहारा खत्म, बीवी मरी तो भरोसा खत्म। बाप से अच्छा हमें कोई बाजार नहीं घुमा सकता, माँ से बढ़ के हमें कोई प्यार नहीं कर सकता, भाई से बढ़ के हमें कोई सहारा नहीं दे सकता और बीवी से बढ़कर हम पर कोई भरोसा नहीं कर सकता। सूर्य और बाप की गर्मी को सहन करना सीखो, क्योंकि ये दोनों जब डूबते हैं तब चारों ओर अंधेरा छा जाता है। मौत जिंदगी से कितनी बेहतर है। जिंदा थे तो किसी ने पास बिठाया नहीं, अब खुद मेरे चारों ओर बैठे जा रहे हैं। पहले कभी किसी ने मेरा हाल न पूछा, अब सभी आंसू बहाए जा रहे हैं। एक रुमाल भी भेंट नहीं किया जब हम जिंदा थे, अब शॉलें और कपड़े ओढ़ाए जा रहे हैं। सबको पता है कि शॉलें और कपड़े इन इसके काम के नहीं हैं, मगर फिर भी बेचारे दुनियादारी निभाए जा रहे हैं। कभी किसी ने एक वक्त का खाना तक नहीं खिलाया, अब देसी घी मेरे मुंह में डाले जा रहे हैं। जिंदगी में एक कदम भी साथ न चल सका कोई, अब फूलों से सजाकर कंधे पर उठाए जा रहे हैं। आज पता चला कि मौत जिंदगी से कितनी बेहतर है। श्री कृष्ण ने कहा है, जैसे जैसे कलयुग आएगा इंसान मतलबी होता जाएगा। ज़रूरत के समय आपके पैर पकड़ेगा और ज़रूरत नहीं रहेगी तो पहचानेगा भी नहीं। समय का कैसा मोड़ है, रात दिन की दौड़ है, खुश रहने का समय नहीं, बस खुश दिखने की होड़ है। दोस्त, रिश्तेदार सबको आजमा के देख लेना, अगर तुम्हारे पास पैसा है और कामयाबी नहीं है तो तुम्हें कोई साथ देने वाला नहीं मिलेगा। चार दुर्लभ गुण। धन के साथ पवित्रता होनी चाहिए, पवित्रता होनी चाहिए, दान के साथ विनय होना चाहिए, वीरता के साथ दया होनी चाहिए, अधिकार के साथ सेवा भाव भी होना चाहिए। चार से चार भाग जाते हैं। देव गुरु के दर्शन से दरिद्रता भाग जाती है, भगवान की वाणी से पाप भाग जाता है, जागते रहने से चोर भाग जाता है, मौन रहने से क्रोध भाग जाता है। चार से विवाद मत करो, कभी मूर्ख से विवाद मत करना, कभी पागल से विवाद मत करना, कभी गुरु से और माता पिता से विवाद मत करना। चार चीज़ों में कभी शर्म नहीं करना चाहिए। पुराने कपड़ों में कभी शर्म नहीं करना चाहिए। गरीब साथियों में कभी शर्म नहीं करना चाहिए। बूढ़े माता पिता में कभी शर्म नहीं करना चाहिए। सादे रहन सहन में कभी शर्म नहीं करना चाहिए। आज के लोग ऐसे होते हैं, तू अपनी खूबियाँ ढूंढ, कमियाँ निकालने के लिए लोग हैं। अगर रखना है कदम तो आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग हैं। सपने देखने देखने ही हैं तो ऊँचे देख, नीचा दिखाने के लिए लोग हैं। अपने अंदर जुनून की चिंगारी भड़का, जलने के लिए लोग हैं। अगर बनानी है तो यादें बना, बातें बनाने के लिए लोग हैं। प्यार करना है तो खुद से कर, दुश्मनी करने के लिए लोग हैं। खूबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में। जो तराशता है उसे खूबी नज़र आती है और जो तलाशता है उसे खामी नज़र आती है। बादशाह तो वक्त होता है, इंसान तो यूँ ही गुरूर करता है। पछतावा अतीत नहीं बदल सकता और चिंता भविष्य नहीं सुधार सकती। इसलिए वर्तमान का आनंद लेना ही जीवन का सच्चा सुख है। दुनिया में किसी को भी बेकार मत समझना, क्योंकि जो पेड़ फल नहीं देता है वो छाया अवश्य देता है। इंसान वही है जिसे दूसरों का दर्द महसूस हो, वरना अपना दर्द तो जानवर को भी महसूस होता है। प्रतिदिन खुद को एक परसेंट बेहतर बनाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। मनुष्य को हमेशा यह नहीं सोचना चाहिए कि वो अपने जीवन में कितना खुश है, बल्कि यह सोचना चाहिए कि उस मनुष्य की वजह से दूसरे कितने खुश हैं। लंबा धागा और लंबी ज़ुबान केवल समस्या ही पैदा करती है, इसलिए धागे को लपेट कर और ज़ुबान को समेट कर रखना चाहिए।
इतने छोटे बनिए कि हर कोई आपके साथ बैठे और इतने बड़े बनिए कि जब आप खड़े हों तो कोई बैठा न रहे। गलत व्यक्ति का कितना भी मीठा बोले, एक दिन आपके लिए बीमारी बन जाता है। अच्छा व्यक्ति कितना भी कड़वा लगे, एक दिन औषधि बनकर काम आएगा। कुछ लोग वीडियो को इग्नोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियाँ छोड़ देते हैं। आपसे मेरी प्रार्थना है, मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thanks for watching.